और सबसे इंपॉर्टेंट और महत्व पूर्णुबाद जो यह है दोस्तों कि अपना confidence को down नहीं करते हैं क्योंकि normally अगर देखेंगे तो exam में आप जितना जानते हैं उससे कहीं ज़्यादा important role प्ले कर जाता है आप इतने confident है कुछ लोग nervous हो जाते है nervousness जो है वो आपके exam को ले डूपता है ठीक है इसलिए आप भले questions कमी जानते है जितना जानते है बट be confident होके ही exam में बैठना है दूसरों को देखके घवराना नहीं है वो जादा कर रहे हैं कम कर रहे हैं आप अपने आपको बहतर सोचिए अपने आपको बेस्ट समझ के ही exam में बैठना है ठीक है और बिल्कुल confident जो है उसको down नहीं करना है फुल confident में रहे हैं कि आपका selection होगा यही सबसे बड़ा मतलब क्या बोलू मतलब master stroke या booster है आपके लिए नमस्कार दोस्तों आप सदीक हमारे चैनल में दोस्तों एक बार फिर से श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि छारखंड SSC के 2024 को यह जो नोटीस है दोस्तों पर देखेंगे तो इस नोटीस में जो actually mention क्या गया है तो उसमें यह mention क्या गया है कि आपका जो परिच्छा है खासकर जो graduate level exam देख सकते हैं यह important notice regarding जारखंड graduate level competitive examination 2023 को लेकर यहां पे अगर मैं नोटीस को open करो दोस्तों तो चलिए और देख लेते हैं देख सकते हैं दोस्तों यह notice है छे तारीकों छे फरवरी 2024 जारखंड करमचारिश चायनायोग आवजसक सुचना और यह सुचना देख सकते हैं दोस्तों कि है जारखंड समाइन सनातक जोग्यता धारिश संजुक परतिजोगिता परिच्छा 2023 ठीक है अंतरगत 28-1 2024 यानि जिस डेट को पेपर लिख हुआ और परिच्छा इसका फैनली रद कर दिया किया है को आयोग परिच्छा में कतीपर प्रस्ना लिख होने की घटना के पश्चात आयोग के परिच्छा वेवस्ता के सम्मन्द में कई भ्रांतियां और अपवा फैल रहे हैं जिनके नि आयोग के परिच्छा कंड़क्ट कराने पर ही प्रस्म चिन एक तरह से लग गया है तो उसी को लेकर आयोग एक नोटीस जारी किया गया है कि कई भ्रांतियां और अपवाएं फैल रही है जिनका निराकरण है तो यह सुचना प्रकासित की जारी है देखे उसमें दूसरा न यह रहा 6,40,000 अभियरतियों को सम्मिलित होने है तो प्रवेश पत्र निर्गत किया गया थे यानि 6,40,000 ऐसे केंडिट थे जिनलों का एड्मिट कार्ट रिलीज किया गया था अभियरतियों के अतिधीक एबम अति विशाल संख्या के कारण परिच्छा केंडर राज के 24 ज प्रयास किया जाता है कि जिला मुख्यालायों के बाहर अनुमंडलों में परिच्छा केंडर नहीं रखे जाए जार्खंड राज में कूल अगर देखेंगे तो इस एक्जाम को लेकर 735 परिच्छा केंडर यानि टोटल अगप ओवरॉल जार्खंड में 735 एक्जाम सेंटर अभ्यरतियों के बैटने की विवस्ता की गई थी आयोग दुआरा इतने बड़े अस्तर पर नियुकती परतिजोगिता परिच्छा केंडर अभी तक नहीं किया गया था यानि अब तक जार्खंड में सबसे जादा अगर किसी एक्जाम में कॉंपेटिशन से या पिर नंब परतिजोगिता परिच्छा के संपादन अभी तक नहीं किया गया था और यहां पहली बार किया जा रहा था संबंदित परिच्छा को संतिपून और कदाचार सहित संपादन बहुत बड़ी चुनोती थी या योग खुदी मान रहा है और तीसरा पॉयंट में देखेंगे त उपरूद परिच्छा के सफल संपाधन है तो राज्य के सभी अफायुक्तों के लिए आयोध्वारा निर्गत दिसरा रिदेष में संबंध़ित जिला के उपायुक्त को परिच्छं अयोग जैनको निमीत उस जिला के संफनबे कॉदिनेटर नमित किया गया था उप परिक्षा का संचान कराए जाने की विवस्ता कराए गई थी इसके बावजूद इसका वेपर लिख का मामला सामना है उक्त परिक्षा में गोपनिया परिक्षा समागरियों का चेन ऑप कस्टडी ट्रांसपर ऑप कस्टडी एबन परिक्षा विवस्ताओं के संबन में जहारक कर दिया गया है और साथमा नमबर देखेंगे तो आउट्सोर्सिंग वारा परिख्षा तो चैनीद प्रस्टों का तदनुसार बनाएगे formulated, compose तथा मुद्रित कराएगे प्रस्ण पत्रों इन गोपनिया यानि जिस्तर से होता है राची कोसागार में जमा कराए जाने के बाद उनकी chain का study निमनालोसार है देखे 28 को संपादित होने वाले परिच्छा है तो सभी जीलों के लिए परिच्छा समागरी राची जीला कोसागार में सुरक्षित रखने एवन जीलावार वितरन करने है तो आउट्सोर्सिंग एजनसी द्वारा बाईस एक दोहचार चौविस एवन तेईस एक दोहचार चौविस को सिल्बन अवस्ता में राची कोसागार को उगलवत कराए गई परिच्छा संचाल में तो 23 और 24 को उप्त परिच्छा समागरी सभी जीलों को प्राधी कर दन्दादी कर रहे को सिल्बन अवस्ता में वितरित कर दी गई यानि परिच्छा आपका 28 को था तो 23 और 24 को ही सारा डिस्टिक में वो डिस्टिबूट कर चुका था सिल्बन अवस्ता में तो उसी के बारे में यानि इस एक्जाम से रिलेटेट ही सारा चीज इसमें मैंसेन किया गया है ताकि ये कहने का मतलब ये है कि आप लोग जैसे समझ रहे हैं मतलब आयोग का ये कहना है कि ऐसा नहीं है सारा चीज वेवस्तित रूप से ही क्या गया है इसके बावजूद कोईशन पर लुक हुआ है तो उसी से रिलेटेट ये बैसिकली नोटीस दिया है ताकि लोगों को ये न लगे कि आयोग इसमें सम्मेलित है आयोग कहीं न कहीं ट्रांस्पारेंट है इसको लेकर तो बैसिकली दूस्तों इसी को लेकर ये नोटीस ज़रेकर है कि आयोग के तरफ से और ये रहा सिजल सम्मन्दित अपडेट जो भी है कि आयोग बादूरेंट अपड़ेगे रहा सिजल सम्मन्दित अपड़ेगे।